तो स्वागत है आप सभी का एक और न्यू वीडियो पर। देखिए, इन दिनों mpboard की तरफ से काफ़ी कुछ चीज़ें सामने आ रही हैं जो कि मैंने आपको अपनी रिसेंट वीडियोस में कवर कर रखी हैं। और ऐसा नहीं है कि ये जो चेंजेस किए जा रहे हैं mpboard की तरफ से उनकी सिर्फ अपडेट आ रही है न्यूज़पेपर में या फिर ऐसा होना चाहिए इस तरीके के प्रस्ताव बोर्ड में भेजे जा रहे हैं। जैसा आपकी बेस्ट ऑफ फाइव स्कीम के साथ हो रहा है, कई बार प्रस्ताव भेजे गए हैं बोर्ड में कि बेस्ट ऑफ फाइव स्कीम को हटा देना चाहिए, बट इसका अभी तक कोई भी कंफर्मेशन नहीं आया है कि बेस्ट ऑफ फाइव स्कीम को हटा दिया गया है या फिर अभी भी है। बट इसके बारे में मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। कुछ गवर्नमेंट टीचर है उनसे मेरा कॉन्टैक्ट है, उनसे कंफर्मेशन आ जाएगा, वो मैं आपको बता दूंगा और मैं आपको नोटिस भी दिखा दूंगा कि बेस्ट ऑफ फाइव है या फिर नहीं है। अब देखिए, अभी जो नोटिस आया है बोर्ड की तरफ से, इसमें आपको पांच मेजर चेंजेस बताए गए हैं। जो जो Updates मैंने आपको वीडियो के थ्रू बताई है उनका यहाँ पर Official Notice आ गया था बोर्ड की तरफ से। यहाँ पर आप देख सकते हैं पांच पॉइंट इसमें दिए गए हैं। पांचों पॉइंट में मैं आपको बता देता हूँ क्या-क्या दिया गया है। वैसे तो मैंने इन सभी के ऊपर डिटेल वीडियो आपको कवर कर रखी है, अगर आपको समझ में ना आए तो उन वीडियोस को जाके आप देख सकते हैं। और देखिए, ऐसे तो mpboard की काफ़ी कुछ Updates आती रहती है न्यूज़पेपर में, बट हम मानते तभी हैं जब इसका Official Notice जारी कर दिया जाता है। मैंने जो Updates बताई थी, काफ़ी बच्चे कह रहे थे कि इसका Official Notice कहाँ है, तो यही वो Official Notice है, इसके थ्रू आपको इन्फॉर्मेशन दी गई थी बोर्ड की तरफ से। अब इसमें जो फर्स्ट पॉइंट आपका आया है उसमें आपको बताया जा रहा है कि आपको जो प्रैक्टिकल एग्जाम होंगे जिसमें कि आपको बोर्ड एग्जामिनेशन की कॉपी दी जाती है, एक आपका रिटन एग्जाम होता है, उसी के बाद आपका वाइवा होता है। तो उसकी जो कॉपी के पेजेस हैं वो भी आपको यहाँ पर बता दिए गए हैं। 10th में आठ पेज की कॉपी आएगी और 12th में आपकी बारह पेज की कॉपी आएगी। अब प्रैक्टिकल एग्जाम कैसे होते हैं तो आई बटन में आपको वीडियो दे रहा हूँ, वहाँ पर मैंने पूरी इन्फॉर्मेशन दे रखी है, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। सेकंड पॉइंट में आपको बताया जा रहा है कि आपकी जो बोर्ड एग्जामिनेशन की कॉपी आएगी उसमें आपको सप्लीमेंट्री नहीं दी जाएगी, सीधे बत्तीस पेज की आपकी कॉपी आएगी। थर्ड पॉइंट अगर आप देखेंगे तो बारकोड की इन्फॉर्मेशन दी गई है। अब देखिए, बारकोड का अगर यहाँ पर यूज़ हो रहा है तो यानी कि आपकी जो कॉपी है उसकी जो एंट्रीज वगैरह होंगी वो हो सकता है कि सिस्टम के थ्रू हो, क्योंकि बारकोड आपका कोई स्कैनर ही रीड कर पाएगा, ऐसे कोई टीचर तो रीड कर नहीं पाएगा। इसी कारण से हो सकता है कि वहाँ पर ओ एम आर शीट का भी यूज़ हो। अगर ओ एम आर शीट का यूज़ नहीं भी हुआ तो अगर बारकोड वहाँ पर है तो उसका जो यूज़ होगा वो आपकी एंट्रीज वगैरह में किया जाएगा। फोर्थ पॉइंट में आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको इन्फॉर्मेशन दी गई कि आपके जो क्वेश्चन पेपर आएंगे वो सेट में आएंगे और यहाँ पर आपको साफ-साफ बताया गया है कि क्वेश्चन सेम ही रहेंगे, बस उनका जो सीक्वेंस है वो ऊपर नीचे हो जाएगा। तो यहाँ पर भी काफ़ी बच्चे परेशान हो रहे थे कि डिफरेंट सेट आएंगे, किसी के पास ईजी पहुँच जाएगा, किसी के पास टफ पहुँच जाएगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं होगा, क्वेश्चन आपके सेम ही रहेंगे। तो ये पांच पॉइंट आपको बताए गए थे, इनका ये Official Notice है बोर्ड की तरफ से, यानी कि जितने भी चेंजेस किए गए हैं ये आपके बोर्ड एग्जामिनेशन 2023 में ही किए गए हैं। और आप ये सोच रहे होगे फिफ्थ पॉइंट में क्या दिया गया है, तो फिफ्थ में आपको ये बताया जा रहा है कि आपकी जो पुरानी कॉपीज़ हैं, जो आपकी आंसर शीट है, उनकी जगह जो नई कॉपी है वो प्रोवाइड कर दी गई है स्कूल्स वगैरह में, तो उन्हीं में आपके एग्जाम कंडक्ट करवाए जाएंगे। तो ये एक ही नोटिस में आपको पूरी इन्फॉर्मेशन दी गई है। अभी भी अगर आपको कोई डाउट आता है तो आप कमेंट कर सकते हैं या फिर आप मुझसे Insta पर भी डीएम करके बात कर सकते हैं। ऐसी और Updates मैं आपको यहाँ पर देता रहूँगा, तो सब्सक्राइब आप करके ज़रूर से रखिए।